नमस्कार मित्रों आज हम बात करेंगे अध्याई 9 यानि चैप्टर 9 नागरी केंदिर स्याओं की जानकारी एक्स्प्लोरिरिंग कॉमन सिटीजन सेंट्रिक सर्विसेज इसमें हम सबसे पहला पुइंट है आधार सेवाएं यानि आधार सर्विस आधार बारांकों की विसिष्ट पहचान संक्या है जो सभी भारती निवाशियों को उनके बायमेटरिक और जन सांखी की डेटा के आधार पर बारती निवाशिष्ट पहचान प्राधिकरन का या जाता है ऐसे आधार के बारे में आप सभी जानते हैं अब हम बात करते हैं आधार कार्ड के लिए पंजी करने यानि how to enroll for आधार कार्ड आधार प्राप्त करने के लिए या आधार के लिए आधार के लिए आधार के लिए के आफशकता होती है इसमें आप अपने निवास और पहचान से समझी दस्तावेज या फोटो को पी को आधार नामांकन फोर्म के साथ किसी भी नजदी अधिकृत आधार नामांकन के रितर पर ले जाएं और भारत में कहीं भी UIDAI द्वारा अधिकृत नामांकन सीवरी में ज करेगा और आपके डेटा जाचने के लिए कहेगा फिर आपको फिंगर्प्रिंट और आई रिस इसके निंग की परकिरह से बुजड़ना होगा इसके बाद आपके तस्वीर ली जाएगी ऑपरेटर या नामांकन करता श्यों के फिंगर्प्रिंट के साथ साइन ओक करेगा संख्या और अन्य विवरन डिटेल के साथ आपको एक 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 लोजमेंट स्लिप की प्रिंटर दी जाएगी यहां आपका आधार संख्या प्राप्त करने के लिए कारेपून होता है आपको बात करते हैं आधार कार्ड को अपडेट यानि आधार कार्ड अपडेशन यू दी होती है दूसरी ओफलाइन भी दी आप यू आई डी ए आई के अधिकारी ओनलाइन पोटल यानि वेबसाइट है यू आई डी ए डोट योवी डोट इन पर अपने अकाउंट को कुछ सिंपल स्टेप के अनुसरन करके और अपने डीटेल अपडेट कर सकते हैं आप अप बैंक करें नेट बैंकिंग का उप्योग करके आप ओनलाइन अधार विवरन अपडेट कर सकते हैं आविन पत्र भणना और शियों बैंक में जमा करा सकते हैं इसी प्रकार हम बात करते हैं आप आधार के बारे में सुरक्षा समद्धित आकांशाएं यानि सेप्टी को कॉन आधार को व्यापक रूप से स्विकार किया जा रहा है सरकार नहीं वित्य समावेशन योजनव में आधार का उपयोग करके कई लाभू को इससे जोड रही हैं आपको अपने आधार कार्ड नंबर उसकी कोपी को हर किसी के साथ से नहीं करना चाहिए अगर आपको शेयर की ज़रतपदी सुचित करेंगी कोपी डोकुमेंट स्वय पर्मानित करें तथा इस पर तीथी डेट उद्देश से परपज अंकित करें इसका दुरपयोग होने से बचा जा सकता है फिर भी आपको लगता है इसका दुरपयोग हो रहा है तो आप कानूनी कारवाई भी कर सकत अभी हमने अाधार कार्ड के बारे में बात किये अब हम बात करेंगे आएकर विवाग की सेवाएं Income Tax Department Service इसमें सबसे पहले आता है पेंड कार्ड आवेधन और संसोदन नहीं पेंड कार्ड की फुल्फ़र होती है पर्मानेंट अकाउंट नबर नए pen card के लिए आविधन प्रिक्रायम में दो मूलभूतिस से होते हैं सबसे पहले आविधन फोर्म में बढ़ना और दूसरा होता आएकर विवाग द्वारा कार्ड का वितरन होना हम pen card कैसे ओनलाइन आविधन कर सकते हैं अपने ब्राउजर में nsdl फुल फोर्म होती इसकी नेशनल शेक्रिटी डिपोजिटरी और लिमिटेड वेबसाइट को खोले वेबसाइट है ती आई एन टिन डोट टिन डोट nsdl डोट कोम स्लेश पी एएन पैन स्लेश एफ ओ आर एम फोर्टी नाइन एडी एस सी डोट stml आप इसे गुगल में भी सर्च कर सकते हैं यदि कोई स्प्लिंग मिस्टेक हो रहे हैं तो गुगल उसको सभी मिनिंग बता देगा और फॉर्म 149 ए ओनलाइन भरें किसी भी जानकारी में यदि कुछ गलत दर्जी कर दिया हूँ तो उसको रिव्यू करके और एडिट करें वेबसाइट में आपको प्रसिंग सुल के बुकतान के लिए एक गेटवे पर भीज देगा फीस का बुकतान डेबिट कार्ड केड़ कार्ड इं करने के बाद उपयोग करता रेफ्रेंस के लिए एक एक लोजमेंट नंबर दिया जाता है आपके पेन रिक्वेस्ट के स्टेटस की संदव संक्या माध्यम से ट्रेक किया जा सकता है आईविदन की स्विक्रेती का प्रिंट आउट पते पैचान दस्तावे जो दो प्रिंट को अपडेट इसी प्रकार से हम कर सकते हैं यानि एनेसडील पर साइट पर जाके हम कर सकते हैं इसके बाद हम बात करते हैं पुराने आईटेयर को पुरह प्राप्त करना यानि आईटेयर पहले भर चुके हैं उसका प्रिंट निकालना हो आप आईकर वेबसाइट पर लोगिन करके अपने द्वारा दायर पुराने आई ट्यार वो पुन्ह प्राफ्त कर सकते हैं परवेश करने के बाद इफिलिंग टेक्स रिटर्न देखने के लिए आप व्यू रिटर्न फॉम विकल्प चुने है इसमें डाउनलोड शुरू करने के लिए आई ट्यार वी एक्लोजमेंट का चैन करें डाउनलोड करने के बाद दस्तावेश खुनने के लिए पासवर्ड एंटर करें आपका पासवर्ड लोवर केस लेटर में अलफाबेट आपके पेन नंबर के साथ जनुतिती होती है अब इसके बाद हम बात करते हैं पासपोर्ट से वाएं यान पासपोर्ट आवेदन पासपोर्ड आवेदन के लिए ओनलाइन 5 फोंभर ना पासपोर्ड सुलक ओंलाइन जम्मा करानाições पासपोर्ड से अपकेंद्र या पासपवर्ड केंद्र की बुकिंग वेबसाइट पासपॉर्ड इंडिया.ioe.ing में login करके किया जा सकता है एक बार जब आप बुकतान करते हैं पासपोर्ट appointment की booking करते हैं उसके उपरांत आप ARN receipt print करें इसके बाद आपको PSK में आविधन को process करवाना होगा इसमें step first है passport से वापर पर लोग in या पंजी करना आपको website पर अपना अकाउंट नम बनाकर register करना होगा register करने के लिए आप कुछ बेसिक डिटेल जैसे नेम डियो बी इमेल मोबाइल नमबर आधि को चुनना होगा और अपना यह इसराइटी पासपोर्ट बनाकर website पर लोगिन कर सकते हैं आपक प्रकार चुनना नया पासपोर्ट यह पासपोर्ट से जारी करना फिर से जारी करना डिप्लो मेटिक पासपोर्ट अधिकारी पासपोर्ट पुलिस क्लेंस पर्मान पत्र पहचान पत्र है इसमें किसी एक को आविधन को चुनना होगा आविधन चुनने के बाद पत्र के दो तरह से बहे जाते हैं ओफलाइन या ओनलाइन ओफलाइन मोड के लिए आप पासपोर्ट और e-foam डाउनलोड कर सकते हैं और इसे भरकर वेबसाइट पर वापस अपलोड कर सकते हैं ओफलाइन विद्धी फोर्म बढ़ने का एक फास तरीका है इसमें इंटरनेट कनेक्शन के आवसकता नहीं ओनलाइन मोड में आपको सभी आवसक डिटेल ओफलाइन बढ़ने होंगे एक बार जब आपको सभी वी पॉर्स पर लेना होगा जहां आपको स्यों उपसित होना होगा आप पोटल पर आपने चैतर के लिए प्यसके का पता लगा सकते हैं आपस्थ करनेक्स पर जाएं ने के लिए उम सेव संब्मित ऐपलिकसन देखें कि से हैं यहां आपके दोड़ापूर में जमा किए गए आविधन फार्म के बारे में वित्तरन विवरन वाले एक प्रश्ट प्रदस्रित करेगा यह है टेव बूलर ओम और एरन फाइल नंबर एप्लिकेशन ने अपोइन्मेंट डेट और सम्मीशन नंबर दिखाएगा यह है आपकी बुक्तान प्रक्राइब करता है यहां से choosing your mode of payment शुरू होता है आप यहां तो online payment mode या फिर offline बुक्तान विद्धी चुन सकते हैं बुक्तान के पश्चात passport बुक करना अगला कदम है लिजन passport office के तहत यानि आर्पियो प्येस के में appointment के लिए पेज़ डेट कुपलब्द करवाता है और आपको अपने रेश्टर मोबाइल नंबर या email id पर सभी गतिवीदी हूं की confirmation मिल जाएगी अब हम चोथे option पर बात करते हैं टिकेट बुकिंग से वाए जिसमें सबसे पहला आता है भारतिये रेल पंजिकरन एम साइनिंग भारतिये रेलवे खानपान प्रेटन निगम यानि IRCTC भारतिये रेल द्वारा ओथराइजड हैं जो यात्रों को ओन लाइन आरक्षन से वाए विजवेशन सर्विस परदान करता है कोई भी टांजेक्शन से पहले आपको अपना पंजिकरन वेबसाइट वेबसाइट का नाम है www.irctc.co.in पैर करना होगा अपना यूजर आइडी एंड पासवड बनाना होगा आपको साइन अप लिंक क्लिक करने की जुरत है और फिर यूजर पासवड नेम जो भी डिटेल उसमें है वो आपको डिटेल भर सकते हैं इसके बाद में अपने आया सीट अकाउंट को सक्रे करने के लिए वेरिविक्शन कोड एक्टिवेशन लिंक करमस SMS ये इमेल आईडी से आपको प्राप्त होता है इमेल ये एक्टिवेशन लिंक पर क्लिक करें बाद में मोबाइल कोड आवशक हैं सब्मिट बटन क्लिक करने से पहले संदिय स्पोले और कोड दर्ज करें आपका अकाउंट अब उप्योग के लिए तियार हो जाएगा इसके बाद में आप ये नार इसकी ट्रेकिंग कर सकते हैं पी एनार फुल्पोम होती है पेसेंजर नेम रिकोड का छो अगाने के लिए स्तमाल किया जा सकता है अनुम है कि अ आप सब्सक्राइब में अपनने अपने टीकेट ओनलाइन बुक किक करें और www.isit.co.in पर इने लोगिन करके आप क्रिस्टियल का उप्योग करके पेना स्टेटस की जाज कर सकते हैं बूक्टे टिकेट सेलेक्ट और गेट पेना स्टेटस क्लिक कर सकते हैं इसके बाद में टिकेट के आगवन प्रस्तान के बारे में पूस्तास यान इनक्वारी अबाउट एरिवल और डिपार्चर ओप टिकेटे अपने ट्रेन को स्पोर्ट करें ट्रेन की लाइव चलने की इस्तिती लाइव इस्टेशन ऊपर निधार्थ अवधी इस्टेशन शलेशं एडिए एस इस पर जाके हम देख सकते हैं यह अधी ट्रेन कहाँ आई ट्रेन केंसिल तो नहीं हो गई है यह साई डेटेल हम इसमें चेक कर सकते हैं आयाउसीटीची बुकिंग आयासीटीची इंट्रेन के बादेश्में टिक्ट बुक करने के लिए सिंपल से प्ल जैसे कई उप्यों की सर्विस दिखाई देगी इसमें आप होम पेज पर प्लेन माई ट्रेवल विकल्प देख सकते हैं जो टिक्ट बुक करने के लिए पहला कदम है यानि destination, date, quota, find train पर क्लिक रहें इच्छा तीतियों के लिए चुन्नेहतू, designation पर उप्लोब ट्रेनों की आपको सुची दिखाई दी जाएगी और आगे के जानकरे आपको दिखाई दी जाएगी उसके द्वारा हम सर्च कर सकते हैं या टिकेट बुक भी कर सकते हैं इसके बाद में e-ticket रद करना यानि cancel करना e-ticket को i-cct website के बादियम से online रद किया जा सकता है तब तक हो सकता है जब तक टैन की चार्ट त्यार नहीं हो जाती है railway counter पर e-ticket के लिए cancellation के नमती नहीं है और आपको i-cct.co.in पर login करने की जुरुत है बुक्ड टिकेट लिंक पर जाएं और रद करने के लिए टिकेट की चैन करें और रद यानि cancel करने के लिए यात्रियों का चुनाव कर समद्धी टिकेट रद कर सकते हैं इसके बाद में हम बात करते हैं RSRTC यानि राज्तान राज्य सडग परिवन निगम राज्तान में बस सेवा परदान करने वाली एक सारजनी बस परिवन कंपनी है यह राज्तान के और उसके बाहर अपने सभी यात्रियों को राज्य के बीतर और बाहर बस सेवाए परदान करता है इसकी website है rsrtconline.gob.in इसमें पंजीकरन और signing आपको transaction करने से पहले account बनाना या registration करना जुरूरी है फिल लोगिन करके हम इस website पर जा सकते हैं इसमें जाके अपना account एक्टिवेट करके और ticket book कर सकते हैं समय साय नहीं देखें इसमें यानि desired route पर बसों के schedule की जहांच के लिए आपको ICT portal पर लोगिन करने के आप सकता नहीं है आप लोगिन प्रेस्ट पर बस inquiry पर क्लिक करें ऐसा कर सकते हैं बस पूस्ता स्पेस पर बस अड़ो यानि from and to के साथ याता तारीक बस प्रकार आदी डिटेल आप चेक कर सकते हैं इसके बाद में टिकेट बुकिंग ओनलाइन टिकेट बुक करने के लिए आपको इजराइडी पास्ट इस्तेमाल कर वेबसाइट को लोगिन करें बुकिंग प्रष्ट पर जाके याता तीथी बस यहाँ प्रकार याता विवरान और परवेश करते समय अपने यात्रियों के लिए स्टोप हैर सेट अविलेटी का पता लगा सकते हैं इसके अलावा टिगेट को रद करना आप वेबसाइट पर लोगिन कर सकते हैं और बाए मिनू पर माई टिगेट पर जा सकते हैं सिस्टम आपको सभी टिगेट दिखाएगा जो की कैंसल इसने के लिए उपलब्द है टिगेट करने के लिए टू कैंसल पर क्लिक रहें न्यू बिंडो में टिगेट विरंड यात्रुक सुची दिखाई देगी चाहे आप चाहे तो पूरी टिगेट कैंसल कर सकते हैं इस प्रकाईश टेप द्वारा हम टिकेटे बुक कर सकते हैं अब पांच आप्शन आता है राष्ट्र मद्दाता सेवा पोटल यह नेशनल वोटर सर्वीस पोटल राष्ट्र मद्दाता सेवा पोटल वेब साइट है www.nvsp.in को पांच जनुवरी 2015 में राष्ट्र मद्दाता दीवस के अवसर पर मद्दाताओं को एकल खिटकी पांच किया गया है इसी आई एलेक्शन कमिशन ओफ इंडिया द्वारा उप्लब्द कराए गया है उप्यों करते वेब सट पर जा सकते हैं सेवाओं का लाव उठाने के लिए इस लिंक पर क्लिक कर सकते हैं चुनाव सुची में नाम खोजे नहीं पंजिगर हिंदी और इं इसमें आता मस्दाता सुची में नाम खोजे नाम कैसे खोजेंगे आप एक आपके विरन के माद्यम से दूसरा आपके EPIC संख्या के माद्यम से आप सर्च कर सकते हैं अपने बूत AC और PC को जाने अपने बूत AC का मदलब होता है Assembly Constitution C और PC का मदलब होता है Parliamentary Constitution C के बारे में जानकर जाने के लिए आपको www.nvsp.in पर जाकर एक बार फिर से प्रक्रादोराना होगा और Home Page के Link Now Your Booth AC & PC पर क्लिक करना होगा आप नए मदलब दाता पंजिकरन के लिए आविदन कर सकते हैं Home Page पर आप नए मदलब दाता पंजिकरन आविदन करने के लिए Link देखें लिंक क्लिक करके के बाद आप एक नए मदलब दाता के रूप में रेश्टेशन होगा देखेंगे चुनावी रोल में प्रवेस्टियों का सुधार NVSP या National Water Service Portal नागरिकों के लिए अपनी चुनावी एंट्रीज में क्रेक्शन अल्ट्रेशन के लिए ओनलाइन सुधार प्रदान करता है जिसमें NVSP Portal के Home Page पर चुनावी रोल एंट्रीज सुधार के लिए Link पर क्लिक करें क्लेक्शन लिंक के लिए क्लेक्शन लिंक पर क्लिक करके आप अपना पेज पर जाएं और आप सुधार के लिए Online Form 8 Online देखेंगे इस Form की Win Entries नाम पता ठीक करके और आप डोकुमेंट अप्लोड यानि सपोर्टिंग डोकुमेंट अप्लोड कर दें कि LPG सेवा और सद्द सेता ओनना डोकी है Online Refill Booking और गेस के बारे में आप सब रहा है मगा चैया और रहा और भी केखेंए याम कर आप आप कर सकते है है एनcohol सब्सक्रटिंग मिल्ते हैं बूक रिफिल लिंक होता है यानि रेइस्टर मोबाइल नंबर या इमेल आईडी पर कर सकते हैं पिछली डेलेवरी डेटा की जांच आजकल गेस कंपनिया गेस लेंडों के पिछली विरन इस्तेती की जांच के लिए नागरिवों को विभी मिन तरीकें से सहता प्रदाह करती है आप वेबसाइट बजाए यूजर आईडी एंड पास्वर के साथ अपने सेवर प्रदाथा वेबसाइट को लोगिन करें और आप व्यू ओडर इस्ट्रीम लिंक देख सकते हैं वित्रक प्रिवितन के लिए ओनलाइन अनुरोद न्यू सर्विस रिक्वेस्ट पर क्लिक करके अपने चेतर वर्तवान वितरक अन्य वितरक जैंसी देख सकते हैं यूजर द्वारादीगी रेटिंग भी दे सकते हैं इसके अलावा हम बात करता कनेक्शन की क्लोजर और गेस कनेक्शन मेनुली सरेंडर करने के लिए आप परसनली आपको डॉकुमेंट अरेंज करने दिस्टूपुटर को कॉंटेक्ट करने की समय अधिक समय देना होता है आप ओनलाइन भी सिलेंडर का नुरो जमा करा सकते हैं एक बार ओनलाइन जमा होने के पच्चा डिस्टूपुटर आपके घर अपने एक सिलेंडर या हिल्ट लेने के लिए आएंगे उनके उन्हें का इस चैनल के लिए और भी वीडियोज आपको प्रवाइट करते रहेंगे और आने वाले एक्जामों में आपकी साहता के लिए क्यूशन पेपर भी तैयार कर रहे हैं धन्यवाद आज के टाइब में बुक्स पढ़ने के बजाएं हर व्यक्ति क्यूशन सुनना जदा पसंद करता है यदि आप सुनेंगे पढ़ेंगे तो आपको पॉंट जल्दी याद हो जाएंगे इसके लावा हम कोशिस कर रहे हैं बुक्स को सोट रूप में आपको परस्तुत कर सकें इ उसके लिए आप हमारे इस चैनल को सबस्क्राइब करें और भी वीडियो देखनी हो तो ssit.jepo.com slash video underscore gallery.php या ssit.qsfine.com पर भी जाके देख सकते हैं यदि आप हमारी इस चैनल को सबस्क्राइब करते हैं तो आगे आने वाली वीडियो आपको आटो मिल जाएगी यदि आपका या अपने परिवार में या और अपने रिलेशन में किसी का एक्जाम हो या होएगा तो उनके लिए लापदायब रहेगी एक्जाम से पहले हम Most Christian भी बेजेंगे और हो सकता है उसके लिए नीचे आप देखेंगे सबस्क्राइब रेट कलर में लिखावा आ रहा है उस पर जैसे क्लिक करेंगे तो ग्रे कलर में बदल जाएगा और लिखावा जाएगा सबस्क्राइब इसका म उसमें 3 option आएगी जिसमें पहला option है All उसपे क्लिक करेंगे तब भी हम आपको वीडियो बेजते हैं वो आप तक आसानी से पहुंच जाएगा और उसमें आपको help मिल सकें देनेवाद सभी मित्रू देनेवाद